Hello everyone, welcome to all on my channel. तो स्टूडेंट, आज हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो हमारा CET मेन का सिलेबस देखिए आपके आगे खुला हुआ है। इसमें जो हमारा सेवेंटी परसेंट जो वेटेज रहेगी वो इस सिलेबस की रहेगी। इसके अलोंग और भी सब्जेक्ट हैं जिनकी सेवेंटी परसेंट वेटेज है, वो सारे ही सेवेंटी परसेंट वेटेज के अंदर आते हैं। तो यहाँ देखिए हमारी यहाँ पे जो ईवीएस और एक जो डिजास्टर मैनेजमेंट का टॉपिक है, अभी हम यही स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट और ईवीएस दोनों ही लेवल की अगर हम बात करें, जो ट्वेल्थ लेवल पे जो हमारा CET मेंस होगा जो बच्चे देंगे और जो ग्रेजुएशन के बेस पे देंगे भाई, दोनों के लिए बिल्कुल यही सिलेबस, दोनों के लिए बिल्कुल सेम सिलेबस उन्होंने रखा है। और ये बिल्कुल हमारा ग्रेजुएशन लेवल का पूछा जाएगा, बेशक से लेवल हमारा ट्वेल्थ का है। तो ये जो बिल्कुल डिटेल्ड सिलेबस हमें उठा के दिया गया है, ये हमें ग्रेजुएशन लेवल का ही दिया गया है। तो हम आज जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो हमारे डिज़ास्टर मैनेजमेंट से हम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम स्टडी करेंगे कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्चुअल में है क्या। टाइप हम यहाँ स्टडी करेंगे नेचुरल डिजास्टर और मैनमेड डिजास्टर। तो ये कुछ टॉपिक है जिनको आज हम कंप्लीट करेंगे and slowly slowly we complete all the topic which are given in this PDF. So आप सारे जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। हम स्टार्ट करते हैं आज अपना फर्स्ट टॉपिक जो हमारा है डिजास्टर है क्या, व्हाट इज़ अ डिजास्टर। सबसे पहले तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन बन जाता है फर्स्ट लाइन से ही कि जो डिजास्टर वर्ड है इसका ओरिजिन किस वर्ड लैंग्वेज के वर्ड से हुआ है। तो डिजास्टर का जो ओरिजिन हुआ है वो फ्रेंच वर्ड डिजास्ट्रे से हुआ है, ठीक है। अब देखिए डिजास्ट्रे में भी दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, एक डिस जिसका मीनिंग होता है बैड और सेकंड है हमारा अस्टर जिसका मीनिंग होता है स्टार। तो हम क्या कह सकते हैं, हम इस जो ये पर्टिकुलर टर्म है इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, बैड और एविल स्टार। तो जो डिज़ास्टर होता है उससे क्या होगा, बहुत सीरियस डिस्ट्रप्शन होता है हमारी कम्युनिटी में या सोसाइटी में। डिस्ट्रप्शन कैसे होता है, क्योंकि जो डिज़ास्टर के टाइम पे लॉसेस होता है वो मटेरियल का होगा, इकोनॉमिक लॉस होगा, क्योंकि सब कुछ बिल्डिंग्स वगैरह हैं, इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं, अगर वो नहीं रहेंगी तो हमें इकोनॉमिक काफ़ी लॉस हो जाएगा, क्योंकि मनुष्य मर रहे हैं, आदमी मर रहे हैं, ह्यूमन बीइंग जा रहे हैं, ऑर्गेनिज्म की डेथ हो रही है, ह्यूमन बीइंग की डेथ हो रही है, तो जो सोशल लॉस है वो हमें हो रहा है। सेकेंडली एनवायरनमेंट लॉस तो होगा ही होगा, क्योंकि एनवायरनमेंट में जो हमारी एक फूड चेन बनी हुई है, हर तरह का ऑर्गेनिज्म है, उनके नेचुरल हैबिटेट है, एवरीथिंग इज डिस्ट्रक्ट, सब कुछ ख़त्म हो जाता है डिज़ास्टर के टाइम पे, ठीक है। डिज़ास्टर एनवायरनमेंट लॉस होता है which exceed the Ability of the affected society to cope using its own resources. मतलब इसमें क्या होता है कि जो हमारी अफेक्टेड सोसाइटी है वो इतनी बुरी तरह से अफेक्टेड होती है कि उनके खुद के ओन रिसोर्सेज को भी वो कोप नहीं कर पाते, हैंडल नहीं कर पाते और सब कुछ उनके हाथ से चला जाता है। अब देखिए डिज़ास्टर में आता क्या क्या है, जितनी भी हमारी नेचुरल कैलमिटीज़ आती हैं, जो हमारे मैन मेड की वजह से जो भी रिस्क पैदा होता है वो सब हमारा डिजास्टर के अंदर आता है। लाइक अर्थक्वेक हो गया, और हम क्या कह सकते हैं फ्लड हो गया, ड्रोट हो गया, ठीक है, और उसके अलावा साइक्लोन्स हो गए, सुनामी हो गई, स्ट्रोम आते हैं, तो वही ये सारे ही हमारे डिज़ास्टर हैं। आगे जो हमें फर्दर वीडियो आपके लिए लेके आऊँगी, इनको हम कैटेगराइज भी करेंगे कि कौन सी जो कैलमिटीज़ है, नेचुरल कैलमिटीज़ है, कौन सी किस तरह के डिज़ास्टर के अंदर हम कंसिडर करेंगे। तो I think disaster का मीनिंग सबको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए फिर से डेफिनेशन है, disaster is a result from the combination of hazard, vulnerability and insufficient capacity और measure to reduce the potential chance of risk. अब देखिए डिजास्टर किस किस से मिलके बना है। हैजार्ड एक वर्ड है जो डिजास्टर के अंदर आता है। वल्नरेबिलिटी की को कौन सा डिजास्टर, जैसे हमने अर्थक्वेक का एग्जाम्पल लिया, वो कितना वल्नरेबल था, कितना उसकी वजह से जो हमारा लॉस है वो हुआ है। देखिए कोई अगर अर्थक्वेक सेवन पॉइंट नाइन का रिएक्टर स्केल पे मेज़र किया जाता है, लेकिन अगर उसकी वजह से कोई रिस्क नहीं हुआ, कोई बिल्डिंग नहीं टूटी, कोई ह्यूमन बीइंग नहीं, उसकी डेथ नहीं हुई, तो हम उसको डिजास्टर में कंसिडर नहीं करेंगे। ठीक है, डिजास्टर में कोई चीज़ तभी कंसिडर होती है जब हमें social loss, environmental loss, economic loss, इस तरह के लॉस जब हमें हो जाते हैं तो उस पर्टिकुलर जो कैलेमिटीज़ आई है उसको हम डिजास्टर में काउंट कर लेते हैं। तो डिजास्टर हम ये कह सकते हैं ये कॉम्बिनेशन है हैजार्ड का, वल्नरेबिलिटी का एंड इनसफिशिएंट कैपेसिटी। हमारे पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि जो चांस ऑफ रिस्क हमारे आ, आगे आया है हम उसके पोटेंशियल को, उसकी क्षमता को कम कर पाएँ, तब वो क्या कहलाता है, डिजास्टर कहलाता है। ठीक है, a disaster happen when a hazard impact vulnerable population and cause damage. अभी एक डिजास्टर है उसमें क्या होता है, डिजास्टर के अंदर जो भी हैजार्ड हुआ है और हैजार्ड की वजह से, हैजार्ड किस पे हुआ है, हमारी वल्नरेबल पॉपुलेशन पे, और जब हैजार्ड आता है तो क्या होगा, डैमेज होगा, कैजुअलिटीज़ होंगी, डिसरप्शन होगा, ठीक है, और उसी को हम क्या कंसिडर करेंगे, डिजास्टर। अब देखिए डिजास्टर कौन कौन से हो सकते हैं, जो भी हैजार्ड है वो डिजास्टर है अगर उनकी वजह से कोई भी लॉस होता है तो, लाइक फ्लड है, बाढ़ जो आती है, अर्थक्वेक भूकंप जो आता है, साइक्लोन आते हैं, ठीक है। अब ये देखिए ये जो हमें हैजार्ड गिवन है is a triggering event along with greater vulnerability would lead to disaster causing great loss of life and property. अब इन सारे हैजार्ड की वजह से क्या होता है, हम जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनको एक्सेस नहीं कर पाते, जो लोग हैं वो काफ़ी ओल्ड लोग हैं, बीमार लोग हैं, लोगों के अंदर अवेयरनेस नहीं है, तो इस तरह के हैजार्ड किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, डिज़ास्टर में कन्वर्ट हो जाते हैं और हमें ग्रेटर लॉस होता है लाइफ का और प्रॉपर्टी का। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया, एक और एग्जाम्पल से समझाया है कि जो एक अर्थक्वेक है ये इन एन अनइनहेबिटेड डेजर्ट, मतलब एक डेजर्ट के अंदर आया जहाँ पे कोई हैबिट ही नहीं है, कोई लाइफ ही नहीं है, तो वहाँ पे अगर आ भी जाता है डिज़ास्टर अर्थक्वेक और वहाँ लाइफ नहीं है तो किसी चीज़ का लॉस नहीं हुआ, तो उसको हम डिज़ास्टर कंसिडर नहीं करेंगे, वो बिल्कुल भी डिजास्टर में काउंट नहीं होगा। कोई भी हैजार्ड डिजास्टर में काउंट कब किया जाएगा, जब उसकी वजह से greater life of economic loss, हम ये बोले इकोनॉमिक लॉस हुआ है या लाइफ का लॉस हुआ है, तभी हम किसी हैजार्ड को डिजास्टर में मानते हैं। ठीक है, तो I think अभी डिजास्टर का मीनिंग सबको क्लियर हो गया होगा। एक मिनट ये देख लेते हैं हमें क्या दिया है। वल्नरेबिलिटी और हैजार्ड्स दोनों मिलके क्या बनाते हैं, डिजास्टर। अब देखिए underlying causes, limited access to resources, vulnerable में क्या क्या पॉइंट आएंगे, हम जो हमारे आगे रिसोर्सेज हैं उनको एक्सेस नहीं कर पा रहे, इलनेस और डिसेबिलिटीज़ लोगों के अंदर होंगी, ठीक है, गरीबी होगी। डायनामिक प्रेशर कैसे है, lack of institution, education, training skill, population expansion होगा, urbanisation, uncontrolled development, environment degradation, ये हमारा सब डायनामिक प्रेशर के अंदर आता है। और ये बात किसकी चल रही है, वल्नरेबल कैसे है पॉपुलेशन, अनसेफ कंडीशन कैसे होंगी, डेंजरस लोकेशन हो, डेंजरस बिल्डिंग हो, लो इनकम लेवल हो, ठीक है। अब हैजार्ड क्या होता है, ये एक ट्रिगरिंग इवेंट है, जैसे कोई भी अर्थक्वेक है, सुनामी है, फ्लड है, साइक्लोन है, वोल्केनिक इरप्शन है, ड्रॉट है, लैंडस्लाइड है, वार है, टेक्नोलॉजिकल कोई एक्सीडेंट हुआ है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन हुआ है, तो इन सब की वजह से, इन हैजार्ड की वजह से वल्नरेबिलिटी पैदा होगी सबसे पहले। और जब वल्नरेबिलिटी पैदा होगी तो लॉस किसका होगा, ऑटोमेटिकली लॉस होगा लाइफ का, इकोनॉमी का और हमारे एनवायरनमेंट का। और जब बेटे इनका लॉस होगा ना तो इससे क्या बन जाएगा, डिजास्टर बन जाएगा। ठीक है, तो इसके थ्रू I think आपको और अच्छे से समझ आया होगा। अब हम बात करते हैं इंडिया के अंदर जो डिज़ास्टर आए हैं उनका एक बैकग्राउंड चेक कर लेते हैं, क्योंकि हमसे पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा बड़ा डिज़ास्टर था जिसने इंडिया को हिट किया था।
ठीक है, तो इंडिया तो कंट्री ही है जो स्ट्रगल करती रहती है डिजास्टर से और काफ़ी साल से ऐसा कर रही है, क्योंकि इंडिया का जो अलग-अलग एरिया है ना वो प्रोन है अलग-अलग तरह के डिजास्टर से। तो हम कैसे वो दिन भूल सकते हैं सुनामी का, जब सुनामी ने कोस्टल पार्ट था जो इंडिया का 26 दिसंबर 2004 को, ये डेट आपको ज़रूर याद रखनी है, पूछी जा सकती है। 26 दिसंबर 2004 को मॉर्निंग के टाइम पे 26 जनवरी 2001 को हिट किया था। ठीक है, और ये तो पहले कोस्टल पार्ट था इतना, फिर वही 26 जनवरी 2001 को वेस्टर्न पार्ट जो इंडिया का वो बैडली अफेक्ट हुआ था अर्थक्वेक से। ठीक है, there are just few example we always listen, और सभी को पता है कि इस तरह की न्यूज़ हम हर दिन अपने प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में पढ़ते और सुनते रहते हैं। ठीक है, तो इंडिया, ए, हम क्या सुनते हैं कि एक पार्ट है इंडिया का जहाँ पे सूखा पड़ गया है, ड्रोट है, और दूसरा पार्ट है वहाँ पानी ही पानी चल रहा है, बाढ़ आ गई है, फ्लड इतनी है, बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है, हैवी रेनफॉल है। तो क्यों है ऐसा? क्योंकि जो हमारा इंडिया का एरिया है वो एरिया अलग-अलग तरह के डिजास्टर से प्रोन्ड एरिया है कि इस एरिया के अंदर सूखा पड़ सकता है, इस एरिया के अंदर बाढ़ ज़्यादा आ सकती है, इस एरिया के अंदर साइक्लोन ज़्यादा आ सकते हैं, तो ये रीजन है। ठीक है, अब देखिए, due to vulnerability of different kind of disaster it is said that India is a disaster prone country. क्यों बोला जाता है? क्योंकि हमारी जो, अ, डिजास्टर है वो वल्नरेबल है अलग-अलग तरह से अलग-अलग रीजन के अंदर। जैसे 55% जो हमारा लैंड एरिया है वो ऐसा लैंड एरिया है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा भूकंप आ सकते हैं। 12% लैंड एरिया हमारा ऐसा है जहाँ पे बाढ़ ज़्यादा आ सकती हैं। 8% ऐसा एरिया है हमारे इंडिया के अंदर जहाँ साइक्लोन का खतरा ज़्यादा है, और 70% लैंड ऐसी है जहाँ पे खेती की जा रही है। लेकिन क्या होता है, अभी भी सबने देखा है भाई, गेहूँ कटने का टाइम था और हमारी बारिश स्टार्ट हो गई, जबकि ये कोई सीजन नहीं था बारिश का। तो यहाँ पे जो एक फार्मर था उसको कितना ज़्यादा लॉस हुआ है, वो पूरे साल कितनी, कितना हार्ड वर्क करता है, कितनी मेहनत करता है, लेकिन लास्ट में जो उसको आउटपुट मिलता है वो आउटपुट बिल्कुल लो हो जाता है। तो ये भी क्या है, एक तरह का डिजास्टर है, वो सफ़र करता है उससे पूरे साल और कई साल वो सफ़र करता रहता है। तो हमारे जो 70% एरिया के ऊपर खेती की जा रही है वो सूखे की वजह से प्रोन है, वल्नरेबल है। ठीक है, अब देखिए ये कुछ मेजर डिजास्टर हैं भाई इंडिया के, कब से? 1970 से। तो ये आपको ध्यान रखने हैं। साइक्लोन दे रखा है यहाँ पे, अर्थक्वेक है, लैंडस्लाइड कब हुआ है, फ्लड कब आई है। तो ये टेबल आपको ना, चाहे आप एक दिन में इसको याद मत करो, आप इस टेबल से 3 उठाओ, साइक्लोन आज हमने पढ़े, फिर नेक्स्ट 3 उठाओ, फिर नेक्स्ट 3 उठाओ, और इस तरीके से इनको रिवाइज करते रहो ताकि इनकी जो डेट है वो आपके माइंड में स्टिक हो जाए। अब देखिए सबसे पहला जो साइक्लोन है वो कब आया, 29 अक्टूबर 1971 को उड़ीसा के अंदर आया, ठीक है। अब इसमें क्या था, टाइडल वेव जो आई उसकी वजह से 10,000 लोग मारे गए, ठीक है। सेकंड देखिए 19 नवंबर 1977 को आया आंध्र प्रदेश के अंदर भाई। अब इसमें भी वही थी, लेकिन लोग कितने मारे गए, डबल मारे गए, पहले से 20,000 लोग मर गए। 29 और 30 दिसंबर फिर 1999 को फिर से उड़ीसा के अंदर आया और इसमें 9,000 लोग मरे और 18 मिलियन पीपल इससे अफेक्ट हुए, ठीक है। इसी तरह अर्थक्वेक भाई 20 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को उत्तरकाशी के अंदर आया, इतना इसका मैग्नीट्यूड मेजर हुआ और 723 लोग वहाँ मारे गए। 30 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को कहाँ आया, लटूर, अप्रोक्सीमेटली 8,000 पीपल इसमें मरे थे और काफ़ी हैवी लॉस हुआ था इंफ्रास्ट्रक्चर का। 22 मई उन्नीस सौ सतानवे को जबलपुर के अंदर आया, तीस पे थर्टी नाइन पीपल मारे गए। 29 मार्च उन्नीस सौ सतानवे को चमोली है डिस्ट्रिक्ट है जो हमारे उत्तराखंड के अंदर, वहाँ पे आया जिसमें 100 लोग मारे गए। 26 जनवरी 2001 को भुज गुजरात के अंदर आया और इसमें भी मोर देन मतलब 10,000 से ज़्यादा लोग इसके अंदर मारे गए और काफ़ी हैवी लॉस हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर का। अब लैंडस्लाइड की बात कर लेते हैं। जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे असम के अंदर 300 पीपल इसमें मारे गए। फिर, अ, लैंडस्लाइड हुई अगस्त 1993 नागालैंड, सबको पता है लैंडस्लाइड मोस्टली हिली एरियाज़ में होती है, तो हिली एरियाज़ के अंदर ये लैंडस्लाइड जो होती है उसकी वजह से ये डेटा मैंने यहाँ मेंशन किया है। तो आप इसको एटलीस्ट याद रखें क्योंकि हमसे कभी भी कोई भी क्वेश्चन हमारा HSSC पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब हम हैजार्ड हम पढ़ चुके हैं क्या होता है, एक बार हम दोबारा स्टडी कर लेते हैं और हम हैजार्ड को कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। हैजार्ड क्या होता है, हमने डिजास्टर के बारे में पढ़ा था। अब हम हैजार्ड की वजह से जो डिजास्टर होता है उस हैजार्ड का मीनिंग समझेंगे। हैजार्ड क्या है, एक डेंजरस कंडीशन या इवेंट है, डेथ थ्रेट और हैव द पोटेंशियल। अब इसका खतरा क्या है और इसकी क्षमता क्या होती है कि ये इंजर कर सकता है लाइफ को, लोगों को और उनकी प्रॉपर्टी को डैमेज कर सकता है। भाई प्रॉपर्टी डैमेज हो सकती है, एनवायरनमेंट हमारा ख़त्म हो सकता है। अब ये जो वर्ड हैजार्ड है इसका ओरिजिन कौन से वर्ड से हुआ है भाई, हैजार्ड इन ओल्ड, ये भी एक फ्रेंच वर्ड है। अब इसका मीनिंग भी क्या है, चांस और लक। तो hazard can be grouped into two broad category. आपको देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो हमारा हैजार्ड ये पर्टिकुलर वर्ड है ये किस फ्रेंच वर्ड से निकल के आया है, तो ये आपको याद रखना है हैजार्ड, ठीक है, जिसका मीनिंग क्या होता है, चांस और लक। अब दो तरह की कैटेगरी है जहाँ पे हमने हैजार्ड को क्लासीफाई किया है। एक नेचुरल हैजार्ड्स होते हैं, एक मैन मेड हैजार्ड्स होते हैं। अब हम स्टडी करेंगे सबसे पहले अपना नेचुरल हैजार्ड। देखिए नेचुरल हैजार्ड क्या होता है स्टूडेंट, Natural hazard are the hazard which are caused because of natural phenomena. तो ऐसे सारे हैजार्डस जिसमें नेचर का रोल होता है, नेचर की वजह से वो खतरा हुआ है, तो वो नेचुरल हैजार्ड के अंदर आता है। जैसे कोई मीटियोरोलॉजिकल मतलब हमारे एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, लाइटनिंग होती है, थंडरिंग होती है, इस तरह का कोई हैजार्ड है। जियोलॉजिकल है, अर्थ के अंदर कोई हैजार्ड होता है लाइक अर्थक्वेक और हम कह सकते हैं वोल्केनिक इरप्शन। बायोलॉजिकल ओरिजिन है, बायोलॉजिकल ओरिजिन जैसे अब फ्लू आया था, कोरोना आया था, काफ़ी लोग मारे गए थे, तो इस तरह का जो ये हैजार्ड था ये बायोलॉजिकल के अंदर आता है, क्योंकि ये किससे हुआ था, एक वायरस से हुआ था। तो वायरस को हम बायोलॉजी के अंदर लेंगे तो ये एक हमारा बायोलॉजिकल ओरिजिन का हैजार्ड था। तो ये जो सारे हैजार्ड्स हैं, अब इसमें ह्यूमन बीइंग का रोल इनडायरेक्ट वे से हो सकता है, लेकिन डायरेक्ट यहाँ रोल किसका था, नेचर का था। तो एग्जाम्पल भी गिवन है नेचुरल हैजार्ड्स के, भाई साइक्लोन है, सुनामी है, अर्थक्वेक है, वोल्केनिक इरप्शन है, which are exclusively of natural origin, और सारों का ही ओरिजिन यहाँ पे क्या है, नेचुरल है। अब देखिए इसके अलावा landslide, floods, drought, fire, socio natural hazard since they cause both natural and man made. अब इनमें दोनों का रोल है, नेचर का भी है और कहीं ना कहीं मैन का भी रोल है। जैसे फॉर एग्जांपल फ्लडिंग में भी caused because of heavy rain. अब बारिश जो बाढ़ आती है वो क्या आती है, बारिश की वजह से आती है, और जो ये रेनफॉल के पैटर्न में चेंज हो रहा है इसके पीछे हाथ किसका है, ह्यूमन बीइंग का है। ठीक है, ह्यूमन बीइंग ने पोल्यूशन इतना कर दिया एनवायरनमेंट के अंदर, ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से ग्लोबल वार्मिंग का खतरा बढ़ा है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से रेनफॉल का पैटर्न चेंज हो गया है हमारी इंडिया के अंदर, और कहीं ना कहीं इससे क्या हो रहा है, हैजार्ड जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आ रही है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो नेचुरल हैजार्ड्स आने का भी कारण है इनडायरेक्ट वे में, वहाँ भी हाथ किसका है, ह्यूमन बीइंग का ही है। ठीक है, तो ये सारे हमारे नेचुरल थे भाई। नेक्स्ट हम कुछ देखते हैं मैन मेड हैजार्ड्स। तो ये वो हैजार्ड्स हैं which are due to human negligence, जो मतलब जो ह्यूमन बीइंग है उसके अनअवेयरनेस के कारण हम बोल सकते हैं, उसकी नेग्लिजेंस के कारण हम बोल सकते हैं जो ये हैजार्ड्स होते हैं। जैसे वो लीकेज हुई थी भोपाल गैस ट्रेजेडी, सबको याद है अभी 1984 के अंदर, जिसमें एक गैस लीक हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट। तो वहाँ पे जो ये गैस लीक हुई, लीकेज हुई, तो उस लीकेज में भी कहीं ना कहीं कुछ फॉल्ट रहा होगा ह्यूमन बीइंग, बीइंग का, तभी वो लीकेज हुई है। अब कोई इंडस्ट्रीज़ में ऐसा हो जाता है या एनर्जी जनरेशन फैसिलिटी के टाइम पे ऐसा हो जाए, इंडस्ट्री के अंदर कोई एक्सप्लोजन हो जाए, टॉक्सिक वेस्ट का लीकेज हो जाता है। कई बार जो डैम हमने बना रखा है वो डैम का मटेरियल अच्छा नहीं है और वो डैम फेलियर होता है। तो इस तरीके जहाँ पे कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग का हाथ है वो सारे ही ह-, हमारे कौन से हैजार्ड होते हैं, मैन मेड हैजार्ड्स होते हैं। अब देखिए कुछ टाइप्स दी है हैजार्ड की। कई बार क्या पूछ लिया जाता है भाई, अर्थक्वेक आपको दे दिया और ये पूछ लिया जाता है क्या अर्थक्वेक जियोलॉजिकल हैजार्ड है, क्या ये वाटर और क्लाइमेटिक है, क्या ये एनवायरनमेंट है, क्या ये बायोलॉजिकल है। अब अगर हमें पता ही नहीं होगा अर्थक्वेक कहाँ आ रहा है, कहाँ इसका मेन रोल हो रहा है, तो हमें नहीं पता होगा कि इसके अंदर कौन से आएंगे। अब देखिए जियोलॉजिकल हैजार्ड्स का मतलब है वो हैजार्ड्स जो हमारे अर्थ सरफेस के ऊपर होते हैं। अब अर्थक्वेक है, भूकंप आता है, अर्थ के ऊपर भी आता है, पानी के अंदर भी आता है, ठीक है। तो लेकिन हम इसको किस में कंसिडर करते हैं यहाँ पे, अर्थक्वेक को जियोलॉजिकल हैजार्ड्स के अंदर। सुनामी है हमारी भाई, उसके अलावा वॉल्केनिक इरप्शन है, लैंडस्लाइड जो होते हैं, डैम ब्रस्ट जो होते हैं, माइन फायर होती है। अब आपको याद रखना है ये जितने भी हैजार्ड्स अभी हमने स्टडी किए हैं ये सारे ही हमारे क्या है, जियोलॉजिकल हैजार्ड्स हैं, ठीक है। आप इनको बार बार रीड कीजिए और याद करने की कोशिश कीजिए कि कौन सा किसके अंडर आता है। वाटर के अंदर अगर हम बात करें तो हमारी जो बाढ़ आती है भाई, सूखा पड़ता है, हेल स्टॉर्म है, ओले वगैरह आते हैं, टोर्नेडो आते हैं, हरिकेन, ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं, बादल जो फटता है, क्लाउड ब्रस्ट, लैंडस्लाइड, देखो दोनों में मेंशन है, वो उसको हम जियोलॉजिकल हैजार्ड्स में भी काउंट कर सकते हैं और वाटर और क्लाइमेटिक में भी है। हीट और कोल्ड वेव जो चलती हैं, क्योंकि यहाँ पे क्लाइमेट की भी बात हुई है ना, तो हीट और कोल्ड वेव को हम क्लाइमेटिक हैजार्ड में लेंगे स्पेसिफिकली। स्नो एवलांचेस जो होता है, ये जो भाई बर्फ़ गिरती है, सी इरोजन मतलब जो समुंदर के अंदर इरोजन होता है, तो वो हम उसको हम वाटर में कंसिडर कर लेंगे। तो ये हमारे किसके अंदर आते हैं, वाटर और क्लाइमेटिक हैजार्ड्स। अब एनवायरनमेंट के अंदर क्या क्या आएंगे स्टूडेंट, एनवायरमेंटल पोल्यूशन हो गया, डिफॉरेस्टेशन जो पेड़ों को कट किया जा रहा है, डेजर्टिफिकेशन, पेड़ कट करेंगे तो जो लैंड है वो बैरन हो जाती है और वहाँ पे डेजर्ट बन जाते हैं। पेस्ट का जो इन्फेक्शन है, पेस्टिसाइड्स जिन हम यूज़ करते हैं पेस्ट को मारने के लिए, तो जो अगर पेस्ट का इन्फेक्शन बढ़ गया तो वो भी कहीं ना कहीं हमारे किसको इफेक्ट कर रहा है, एनवायरनमेंट को, तो वो भी किसके अंदर आता है, एनवायरमेंटल हैजार्ड्स के अंदर। अब देखिए बायोलॉजिकल में क्या क्या कंसिडर करेंगे, ह्यूमन एंड एनिमल एपिडेमिक्स, जैसे ये एपिडेमिक आया था कोरोना की वजह से, ठीक है, जिसका सारा इफेक्ट ह्यूमन के ऊपर था। कुछ ऐसे भी एपिडेमिक्स आते हैं जिनका इफेक्ट एनिमल के ऊपर ज़्यादा होता है, तो वो हमारा बायोलॉजिकल के अंदर आता है, ठीक है। पेस्ट अटैक है, फूड पॉइजनिंग जो होता है, वेपन होता है, mass weapons of mass destruction, तो ये सारे जो हैजार्ड हैं वो बायोलॉजिकल के अंदर आते हैं। अब दो दे रखे भाई chemical, industrial and nuclear accident. Chemical जो डिजास्टर है, इंडस्ट्रियल डिजास्टर है, ऑयल स्पिल्स होती हैं, किसके अंदर होती है, समुद्र के अंदर, या फिर न्यूक्लियर कोई डिजास्टर होता है तो वो हम इसके अंडर कंसिडर करते हैं। अब एक्सीडेंटल रिलेटेड क्या हो सकते हैं, बोट रोड से कोई डिजास्टर हो जाए ज़्यादा बड़ा, ट्रेन से हो जाए भाई, एयर क्रैश हो जाए, ठीक है, बॉम्ब, सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट हो जाए तो उसको हम एक्सीडेंट में लेंगे। फॉरेस्ट फायर को भी हम एक्सीडेंट में लेंगे। बिल्डिंग भिड़ जाए, कोलैप्स होती है, इलेक्ट्रिकल एक्सीडेंट कोई हो जाए जैसे करंट वरंट से लोग मारे जाते हैं, फेस्टिवल रिलेटेड कोई डिजास्टर है जैसे दिवाली पर पता है भाई पटाखे वगैरह छुड़ाते तो कई जगह आग लग जाती है, तो उसको जो हम कंसिडर करेंगे ना वो हमारे एक्सीडेंट रिलेटेड में आएंगे। माइन फ्लडिंग है, ये सारा हमारे किसके अंदर है, एक्सीडेंट रिलेटेड। तो भी ये आपको याद रखना है कि कौन सा जो हैजार्ड है वो किस तरह के हमारे डिजास्टर के अंदर या हैजार्ड के अंदर काउंट किया जाएगा, ये आपको याद रखना है यहाँ पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे वल्न्यूरेबिलिटी क्या है। अभी हमने डिजास्टर का मीनिंग पढ़ा, फिर हमने हैजार्ड्स के बारे में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे व्हाट इज़ वल्न्यूरेबिलिटी। तो वल्न्यूरेबिलिटी क्या होती है? Vulnerability may be defined as the extent to which a community, structure, services or geographical area is likely to be damaged or disrupted by the impact of particular hazard. मतलब ये वो एक्सटेंट है, वो लेवल है जिससे कोई भी कम्युनिटी, उस कम्युनिटी के हर तरह के स्ट्रक्चर, वहाँ की जो सर्विसेज थी, सर्विसेज जैसे मार्केट वगैरह थी, दूध की मार्केट है, सब्जी की मार्केट है, वो हर तरह की सर्विसेज, वो जियोग्राफिकल एरिया जिस एरिया के अंदर ऐसा हुआ है उसमें किस किस लेवल तक डैमेज हुआ है, किस लेवल तक डिसरप्शन हुआ है, वो होता है हमारी वल्न्यूरेबिलिटी एक पर्टिकुलर हैजार्ड की वजह से। ठीक है, वो उसको हम बोलते हैं भाई वल्न्यूरेबिलिटी। अब वल्न्यूरेबिलिटी को भी हम कैटेगराइज कर सकते हैं। Vulnerability can be categorized into physical भी हो सकती है वो वल्न्यूरेबिलिटी, और वो सोशियो इकोनॉमिकल वल्न्यूरेबिलिटी भी हो सकती है। अब इनका मीनिंग क्या है, देखिए फिजिकल वल्न्यूरेबिलिटी में क्या आएगा, it include notion of who and what may be damaged और destroyed by natural hazard such as earthquake और फ्लड। इसमें जो आएंगे वो आएगा कौन डैमेज हुआ है, ठीक है, किस किस लेवल तक डैमेज हुआ है, किसकी वजह से, किसी भी नेचुरल हैजार्ड की वजह से। मतलब फिजिकल कंडीशन हम पीपल की देखेंगे, फिजिकल वर्ड आया है तो physical condition of people and element at risk, मतलब उनकी जो बिल्डिंग है, उनका जो घर का इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो सारा हमारे किस वल्न्यूरेबिलिटी के अंदर आया, फिजिकल वल्न्यूरेबिलिटी के अंदर। वहाँ की बिल्डिंग, उन लोगों का इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारी फिजिकल वल्न्यूरेबिलिटी हैं। उनकी प्रोक्सिमिटी, वो जहाँ रह रहे थे, तो इन सब पे कितना इफेक्ट हुआ है वो हमारा किसके अंदर आता है, फिजिकल वल्न्यूरेबिलिटी के अंदर। It also relate to the technical capability of building and structure to resist the force acting upon them during a hazard event. ठीक है, Site after pressure from population growth and urbanization, ये आप देख लेना डायग्राम में। सोशियो इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटी में क्या देखते हैं हम कि कोई भी जो पॉपुलेशन है किसी भी हैजार्ड्स की वजह से उस पर कितना डैमेज हुआ है, ठीक है। फिजिकल कंपोनेंट में तो जैसे हमने पढ़ा था वहाँ की बिल्डिंग, वहाँ का स्ट्रक्चर, ठीक है, वो कितना इफेक्ट हुआ। लेकिन सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन में हम क्या देखेंगे कि जो लोग हैं उनके ऊपर कितना इफेक्ट आया है। <clears throat> अब देखिए, अगर कोई बहुत ज़्यादा गरीब पीपल था जो सी समुद्र के किनारे के पास उनके घर थे और एक बुरे तेज़ साइक्लोन की वजह से उनके घर बुरी तरीके से डैमेज हो गए और वो इतने गरीब हैं, इतनी पॉवर्टी उनके पास है कि वो उस अपने घर को दोबारा रिकंस्ट्रक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। उनके लिए कंस्ट्रक्शन के पास ना कोई कंक्रीट है ना पैसे हैं। तो अब वहाँ पे जो इफ़ेक्ट आया भाई वो किस पे आया, लोगों पे आया, पीपल पे आया। तो उस तरीके की तरीके की जो वल्नरेबिलिटी है उसको बोला जाता है सोशियो इकोनॉमिक, क्योंकि वहाँ पे जो लोग इफ़ेक्ट हुए वो पैसे पॉवर्टी की वजह से इफ़ेक्ट हुए, इकोनॉमी उनके पास थी ही नहीं, तो उसको हमने क्या कंसिडर कर लिया, सोशियो इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटी। तो ऐसे लोग क्या रहते हैं, जनरली एट रिस्क एंड अपने घर खो देते हैं, lose their shelter even whenever there is strong wind और साइक्लोन, जब कभी भी स्ट्रॉन्ग विंड या साइक्लोन आता है। और बिकॉज ऑफ दिस पॉवर्टी, अपनी इस गरीबी की वजह से they too are not able to rebuild their houses, ऐसे लोग अपने घर भी दोबारा नहीं बना पाते। तो इस तरह की जो ये वल्नरेबिलिटी है ना किसी भी हैजार्ड की वजह से, वो आती है भाई हमारी सोशियो इकोनॉमिक के अंदर, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं रिस्क के बारे में। तो रिस्क क्या होता है? Risk is a measure of expected losses due to hazard event occurring in a given area over a specific time period. मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर, मान लिया हाँ, आज की हमने बात की 24 घंटे की, और उस दिन के अंदर कोई भूकंप आया, अर्थक्वेक आया, तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर कितना एरिया और कितने लोग उस हैजार्ड की वजह से क्या हो गए, लॉसेज हो गए। मतलब एक एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेड कैलकुलेशन हम कर लेते हैं, तो वो होता है उस टाइम का रिस्क कि इतना रिस्क हुआ है। Risk is a function of the probability of particular hazard event and losses each would cause, ठीक है। <clears throat> अब लेवल क्या हो सकता है रिस्क का, किस पे डिपेंड करेगा भाई, रिस्क ज़्यादा है या कम है। एक तो नेचर ऑफ हैजार्ड पे, जैसे अगर हम बात करें कि रिएक्टर स्केल पे जो अर्थक्वेक था वो 7.9 का था, तो वहाँ पे रिस्क ज़्यादा रहेगा ना, रिस्क ज़्यादा होगा हर चीज़ का। सेकंड क्या होता है, जो लेवल है रिस्क का वो किस पे डिपेंड करता है, vulnerability of element which are affected. Third किस पे डिपेंड करेगा, economic value of those element. Clear है। तो एक कम्युनिटी और locality is said to be risk when it is expose to hazard and like to adversely affect by its impact. तो कोई भी कम्युनिटी या लोकेलिटी उसको हम कब बोलेंगे कि वो रिस्क पे है, जब वो ऐसे हैजार्ड से अफेक्टेड होते हैं जो उनको एडवर्सली इफेक्ट करता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं disaster management and is basically disaster risk management. Disaster risk management include all measure which reduce disaster. अब डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट में हमारे पास क्या होना चाहिए, वो सारे मेजर हमें पता होने चाहिए जिससे हम डिजास्टर को रिड्यूस कर सके, जो लाइफ जा रही है उनको कम कर सके और अपनी प्रॉपर्टी और एसेट्स को रिड्यूस मतलब ख़त्म होने से बचा सके, उसको हम बोलते हैं डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट। ठीक है, इसीलिए हमने यहाँ रिस्क को डिस्कस किया है इस टर्म को, ताकि हमें समझ आ जाए डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट का अर्थ क्या होता है। अब ये कुछ स्टेप हैं जिनको हम आगे भी पढ़ेंगे डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट साइकिल के अंदर, कि हमें प्री डिजास्टर क्या करना चाहिए, ड्यूरिंग डिजास्टर हमें क्या करना चाहिए, और अगर डिजास्टर आ गया है उस जिससे लाइफ लॉसेज हुई है तो उसके बाद हमें क्या स्टेप उठाने चाहिए। तो जो पहले के स्टेप होते हैं प्री डिजास्टर उनको बोलते हैं प्रिपेयर्डनेस और मिटिगेशन। ठीक है, अब इन्हीं को हम डिटेल में स्टडी करेंगे अपनी डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल के अंदर। देखिए, disaster risk management include sum total of all activity, program and measure which can be taken up before, during और after a disaster with the purpose to avoid a disaster, reduce it its impact और रिकवर फ्रॉम its losses. मतलब हम डिजास्टर रिस्क मैनेजमेंट में हर वो तरह की एक्टिविटी कर सकते हैं, पहले भी कर सकते हैं डिजास्टर आने से पहले, उस टाइम पे भी वो एक्टिविटी होती है और डिजास्टर आने के बाद भी ऐसा होता है, ताकि हम अपने आप को डिजास्टर से क्या कर सके, बचा सके, अगर आया है तो उसके इम्पैक्ट को कम कर सके, जो लाइफ हुई है लॉसेस का उनको रिकवर करने की कोशिश कर सके। तो कुछ ऐसी एक्टिविटी हमें करनी पड़ती है डिजास्टर मैनेजमेंट साइकिल में। अब अगर बिफोर ए डिजास्टर हम कुछ प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसको बोलेंगे pre disaster step. Activity taken to reduce human and property losses caused by potential hazard. For example, carrying out awareness campaign, strengthening the existing weak structure, prepare, uh, preparation of the disaster management plan at household or community level. Such risk reduction measure taken under this stage are termed as mitigation and preparedness activity. अब ये क्या कह रहे हैं स्टूडेंट, समझो कि मतलब हम कोई भी ऐसी एक्टिविटी करें जिससे हम जो ह्यूमन है या हमारी प्रॉपर्टी लॉस है उसको बचा पाएँ। कैसे बचा पाएंगे बिफोर डिजास्टर? हम लोगों के अंदर अवेयरनेस लेके आएंगे, अवेयरनेस कैंपेन के थ्रू। जो हमारा वीक स्ट्रक्चर है उसको स्ट्रेंथन करेंगे, वो भी अवेयरनेस के थ्रू होगा। अगर हमें पता चल गया कि डिजास्टर आने वाला है तो उस डिजास्टर से निपटने के लिए हम पहले से ही preparation करके रखें। एक वो preparation एक हाउस होल्ड, एक इंडिविजुअल लेवल पे भी होनी चाहिए और एक कम्युनिटी लेवल पे भी वो preparation होनी चाहिए, ताकि जो रिस्क हमारे आगे आए हम उसको रिड्यूस कर सकें। और इस तरह की जो एक्टिविटी डिजास्टर आने से पहले की जाती है भाई, उनको हम बोलते हैं मिटिगेशन और प्रिपेयर्डनेस एक्टिविटी। अब डिजास्टर आ गया है, ड्यूरिंग अ डिजास्टर, तो डिजास्टर की अकरेंस हो चुकी है, उस टाइम पे हमें क्या करना चाहिए? उस टाइम पे भी हमें कुछ इनिशिएटिव लेने पड़ेंगे ताकि हम क्या कर सके, जो विक्टिम है, जो उससे मतलब सफ़र कर रहे हैं आने के बाद, उनकी उस सफरिंग को हम कर कम कर पाएँ, ठीक है। तो वो सारी एक्टिविटी जो हम इस स्टेज पे करते हैं ताकि जो विक्टिम पर्सन है उनको हम सफ़र कम कराएं, तो इस तरह के एक्टिविटी जो ड्यूरिंग डिजास्टर टाइम पे की जाती हैं उनको हम बोलते हैं इमरजेंसी रिस्पॉन्स एक्टिविटी। कि डिज़ास्टर तो आ गया, अब हमें कुछ ऐसी एक्टिविटी करनी पड़ेंगी, इमरजेंसी कुछ ऐसी एक्टिविटी करनी पड़ेंगी ताकि लोग कम सफ़र करें। फिर कुछ होती है भाई after a disaster. After a disaster में आती है हमारी पोस्ट डिजास्टर, क्योंकि डिजास्टर के बाद की जो एक्टिविटी है, डिजास्टर आके जा चुका, अब हमें क्या करना है, तो वो सारे initiative that are taken in response to a disaster with the purpose to achieve early recovery, कि जो हमने खो दिया उसको जल्दी से जल्दी हम रिकवर करें, जो हमारी अफेक्टेड कम्युनिटी है उसको रिहेबिलिटेशन सेंटर प्रोवाइड कराएं immediately after a disaster strike, disaster के आने के जस्ट बाद। तो इस तरह की जो एक्टिविटी होती है बच्चे, उनको हम बोलते हैं रिस्पॉन्स और रिकवरी एक्टिविटी। तो ये कुछ हमारी साइकिल थी भाई, जो आप इस डायग्राम से भी देखो समझ सकते हैं। इसमें स्टेप गिवन है, कुछ जो स्टेप होते हैं हमारे वो प्री डिजास्टर है जिससे हम रिस्क रिडक्शन करेंगे, ठीक है, मतलब हाँ आए ही ना ऐसा कुछ हम स्टेप फॉलो करेंगे। और अगर पोस्ट डिजास्टर हम कुछ कर रहे हैं लोगों के लिए तो वो हमारा रिकवरी स्टेप हो जाता है। इस डायग्राम के थ्रू भी आप स्टडी कर सकते हैं। तो आज जस्ट हम इतना ही कंप्लीट करेंगे। अगर स्टूडेंट आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनके लिए भी CET मेंस की preparation करना इजी हो जाए। हमारे HSSC ने न्यू सिलेबस, अ, हमारी, अ, CET मेन के अंदर डाला है, तो हर किसी को देखिए <clears throat> इसकी नीड है, जो भी, अ, अ, फॉर्म फिल करेंगे। तो आशा करती हूँ मैं मेरा ये टॉपिक सबको क्लियर हुआ होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो भी चैनल को सब्सक्राइब करिएगा and, uh, share this video with your friend. Thank you everyone.